हेलो दोस्तों, welcome to my channel pointourclasses. जैसे कि आप सभी को पता है कि हम आपके लिए मैटर लाते रहते हैं, तो एम ए previous year की मैंने कई वीडियोस बना दी हैं, उसकी जाके प्लेलिस्ट देखो, उसके अंदर आपको कंप्लीट मैटर मिल जाएगा। अब अपने ये देखने वाले हैं कि एसे को कैसे लिखना है। पॉइंट्स आपने याद रखना है। पहला पॉइंट होता है चूज़ ए टॉपिक, जो कि आपको नॉर्मली है टॉपिक दिया ही जाएगा, ठीक है। दूसरा है रिसर्च, जो कि अपने को ये है कि उस टॉपिक के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। क्रिएट एन आउटलाइन, मतलब कि अपने को जो जो उसके थॉट्स के बारे में, आइडियाज़ के बारे में, उसके बारे में अपने को कुछ भी चीज़ें पता है वो अपनों ने पॉइंट्स के हिसाब से लिख लेनी है कि इसके बीच में ये इंपॉर्टेंट है, मतलब उस चीज़ के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, ये अपनी आउटलाइन ऊपर से कवर हो जानी चाहिए जिसके बारे में अपने को नॉलेज है। राइटिंग एंड इंट्रोडक्शन, स्टार्टिंग में अपने को उसकी इंट्रोडक्शन लिखनी होती है कि जैसे मान लीजिए कि अर्थ डे के ऊपर दे दिया, तो अर्थ डे की इंट्रोडक्शन लिखनी है तो आपको ये बताना चाहिए कि अर्थ डे कब मनाया जाता है, अर्थ डे क्यों मनाया जाता है, किन कारणों से मनाया जाता है, वो सारी चीज़ें होती हैं। वैसे आपको जैसे क्या दिया जाएगा कि ग्रो मोर ट्रीज़ या सेव ट्रीज़, ऐसे दे दिया कोई टॉपिक, तो सेव ट्रीज़ के बारे में आपको इंट्रोडक्शन में ये लिखना है कि ट्रीज़ जो हैं वो अपने लिए फ़ायदेमंद क्यों हैं, ट्रीज़ क्या क्या करती हैं, ट्रीज़ से हमें क्या क्या मिलता है, ट्रीज़ किस महीने में ट्रीज़ को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, हमें ट्रीज़ की सब ट्रीज़ को सेव करके क्यों रखना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ क्यों उगानी चाहिए, वो चीज़ें होती हैं। अब दूसरा इंट्रोडक्शन मैंने आपको बता दिया। राइट द बॉडी, मतलब this is where you provide evidence and support for your thesis statement, each paragraph should focus on a single point. अब आपने पहले पॉइंट के अंदर इंट्रोडक्शन बता दी कि जो ट्रीज़ है वो हमारे लिए क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंट्रोडक्शन में ट्रीज़ के बारे में आपने बता दिया कि ये ट्रीज़ होती हैं हमारे पूरे भारत के अंदर ट्रीज़ हैं, बहुत सारी हैं, अलग-अलग इलाकों पे अलग-अलग ट्रीज़ हैं, ठीक है। उसके बीच में आपने ये बता दिया, कुछ नाम लिख दिए। अब दूसरे में आपने लिख दिया इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज़। पहला पॉइंट हो गया इंट्रोडक्शन, जिसके बीच में आपने ट्रीज़ के बारे में बताया कि ट्रीज़ ऐसी ऐसी होती हैं, यहाँ यहाँ पे ट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। दूसरे में लिख दिया इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज़, कि ट्रीज़ की क्या इंपॉर्टेंस है, ट्रीज़ हमारे किन किन चीज़ों के लिए यूज़ हो सकती है, वो आप अलग से भी पॉइंट बना सकते हैं, अदरवाइज इसके बीच में भी इंक्लूड कर सकते हैं। बेनिफिट्स ऑफ ट्रीज़, ठीक है। उसके बाद में जैसे बेनिफिट्स ऑफ ट्रीज़, इसके बाद में आप अगला पॉइंट भी लिख सकते हैं कि how to save trees. How to save trees के बीच में आप ये लिख सकते हैं कि कैसे ट्रीज़ को सेव करके रखा जा सकता है और ट्रीज़ का लोग किस तरह से गलत उपयोग कर रहे हैं, वो चीज़ें हो सकती हैं। और राइट ए कंक्लूजन, लास्ट में अपने को ये बताना है कि अपने को ट्रीज़ को सेव करना चाहिए, कैसे कैसे सेव किया जा सकता है, उसके पाँच सात लाइनें लिख सकते हैं। तो कंक्लूजन तक हो गया। बाद में आपने क्या उस पूरे पैराग्राफ को देख लेना है कि जो भी आपने बातें बताई हैं वो सही बताई हैं या गलत बताई हैं। एक तरीका मैंने आपको बता दिया है कि लिखने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि सबसे पहले आपको उसकी इंट्रोडक्शन लिखनी है। इंट्रोडक्शन लिखने के बाद उसका जो आपको पता है कि इसके क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, क्या इसके नुकसान हो सकते हैं, दो चीज़ें तो ये आपने कवर करनी होती है। तीसरी चीज़ ये कि उसके बारे में आपको कोई एक लगे कि हाँ ये इम्पोर्टेंट पॉइंट बन सकता है, आप उसको ज़रूर ऐड करें। और अगर आपको अपनी तरफ से ही चार पांच लाइनें याद आ रही हैं तो important matter about this topic ऐसे भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में आपने कंक्लूजन लिखना ही लिखना है। तो आपके पास टोटल हो गए पाँच पॉइंट। कौन कौन से? पहला इंट्रोडक्शन, दो पॉइंट आपके हो जाएंगे प्रोज एंड कॉन्स, प्रोज में क्या क्या उसके फ़ायदे हैं, कॉन्स में क्या क्या उसके नुकसान हैं। एक पॉइंट आप लिख सकते हैं इम्पोर्टेंट लाइंस अबाउट दिस, या फिर आप ये लिख सकते हैं प्रेजेंट टाइम में इसकी क्या इंपॉर्टेंस रही है या प्रेजेंट टाइम के अंदर इसके क्या नंबर्स रहे हैं, ठीक है। और लास्ट में आपने कंक्लूजन लिख देना है। तो आपके पास अब पांच पॉइंट्स हो चुके हैं और कोई भी दिक्कत आती है आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। तो यहाँ पे ये अपनी वीडियो कंप्लीट होती है। इसके बाद में अपने देखते हैं कुछ और पॉइंट्स। Thank you.